वर्दक है और आगे के लिए भी और अधिक आशाएं बढ़ती हैं और भारत की एकॉनमी की साइज इतनी इस समय है इसमें पूरी तरह से बैस्ष्थ हूँ इस इंटरीम बजट के कारण ही जो भी इंडिकेशन इस बजट चुमिले हैं कि हमारी एकॉनमी जो आज दुनिया की टाइफ अटरीम में है उसकी साइज बढ़कर 2027 तक बोर दें 5 ट्रिलियन डालर जाएगी ओर 2030 आते आते बोर दें 7 ट्रिलियन डालर तक पुर्दक है और आगे के लिए भी और अधिकाशा है बढ़ती हैं और भारत की एकॉनमी की साइज इतनी इस समय है इसमें पूरी तरह से मैं आश्वस्थ हूँ इस इंटरीम बजट के कारण ही जो भी इंडिकेशन इस बजट चुमिले हैं कि हमारी एकॉनमी जो आज दुनिया की टाइफ फाइफ पंट्रीज में है उसकी साइज बढ़कर 2027 तक मोर देन 5 ट्रिलियन डालर जाएगी और 2030 आते आते मोर देन 7 ट्रिलियन डालर तक पहुंशेगी जो एक रोड मैप दिया है उस रोड मैप उस टार्गेट को हम एचीज करेंगे हम दों पूरी तरह से कांफिडेंट है बहुत थैंकर है और आगे के लिए भी और अधिक आशाएं बढ़ती है और भारत की एकॉनमी की साइज इतनी इस समय है इसमें पूरी तरह से मैं आस्वस्थ हूं इस इंटरीम बजट के कारण ही जो भी इंडिकेशन पिस बजट चुमिले हैं कि हमारे एकॉनमी जो आज द बोर देन 5 ट्रिलियन डालर जाएगी और 2030 आते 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 बोर देन 7 ट्रिलियन डालर तक पहुंशेगी जो अधिक जो एक रोड मैप दिया है उस तु रोड मैप उस तार्गेट को हम एशीव करेंगे हम दो पूरी तरह से कांफिडेंट है